CET Mains के लिए ऑनलाइन आवेदन चले हुए हैं। जिन जिन उम्मीदवारों ने CET के लिए क्वालिफाई किया है, अब वो अभ्यर्थी CET Mains के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उनके लिए ऑनलाइन पोर्टल खुला हुआ है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको CET Mains के लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करेंगे, आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे। इस पेज को स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कॉर्नर दिया मिलेगा। यहाँ पर आपको अपनी registration ID, date of birth और ये कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेना है। इससे पहले आपको यहाँ पर एक एडवर्टीज़मेंट नंबर 3/2023 दिया हुआ है, इसको आप एक बार देख लीजिएगा। इस एडवर्टीज़मेंट में आपको सभी मुख्य बातें बताई गई हैं और आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो सब भी आपको इसके ऊपर इसके अंदर दिया गया है। जो सबके लिए कॉमन डॉक्यूमेंट है वो एनेक्सर एक्स है, जो कि इसमें लास्ट में है। आपको ये दोनों फॉर्मेट हिंदी और इंग्लिश वाले एक ही पेज के ऊपर लिखने हैं और यहाँ पर दोनों जगह पर अपने साइन करने हैं। ये जो है हर कैंडिडेट को अपलोड करना है और बाकी ये जो फादरलेस का है, नो जॉब का है, ये जिसके ऊपर लागू होता है उसको ये फॉर्मेट अपलोड करना है। ये सारे फॉर्मेट इसके अंदर दिए गए हैं, आप इसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर 9 स्टेप दिखाई मिलेंगे और फर्स्ट स्टेप में आपको अपने एप्लीकेशन की सारी डिटेल्स दिखाई जाएंगी और एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे, डिक्लेरेशन को चेक करेंगे और proceed to fill application form पर कंटिन्यू कर देंगे। सेकंड स्टेप में आपको यहाँ पर कुछ निर्देश दिए मिलेंगे, इनको आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद यहाँ पर आपको इसको चेक कर देना है और चेक करने के बाद proceed to fill application form पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे एक सवाल और पूछा गया है, आपके पास मैट्रिक या उच्च शिक्षा में एक विषय के रूप में हिंदी या संस्कृत है या नहीं? अगर है तो यस कर दीजिए, अदरवाइज़ नो रहने दीजिए और इसके बाद यहाँ पर प्रोसीड कर दीजिए। फिर आपके पास पेज नंबर 3 आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी डिटेल्स दिखेंगी और declaration under socio economic criteria as by candidate उम्मीदवार ये आपको दिखाया जाएगा। मैं सत्यापित करता हूँ कि मैंने उपरोक्त संलग्नित में वर्णित निर्देशों को पढ़ लिया। यहाँ पर आपको एक पीडीएफ फाइल मिलेगी, इसको आपको पढ़ लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर इसको चेक कर देना है। यहाँ पर आपसे कुछ और सवाल पूछेंगे, क्या आप या आपके परिवार का कोई सदस्य हरियाणा सरकार या मतलब कि कोई नौकरी पर है या नहीं, तो नहीं है। और अगला सवाल पूछा जाएगा, क्या आवेदन के वर्ष से पहले के वित्तीय वर्ष में सभी स्रोतों से अर्थात इन सबसे परिवार की सकल वार्षिक आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है या नहीं है। अगर है तो आपको नो जॉब का सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना होगा और वो तहसीलदार द्वारा वेरीफाइड होना चाहिए। क्या आपका ये फादरलेस का है? अगर फादरलेस का केस है तो लगाइए, वरना नहीं। क्या आपके पति की मृत्यु हो चुकी है? तो ये मैरिड के केस में है। क्या आप राज्य की अनुसूचित जनजाति या घुमंतु जनजाति से संबंधित है और न ही अन्य पिछड़ा वर्ग है? यहाँ पर आपको यस या नो सेलेक्ट करना है। अगर आपके पास अनुभव है तो यस, अदरवाइज नो। क्या आप दो साल से अधिक समय से न्यायिक रूप से अलग रही महिला है? नहीं। अगर आपके पास स्टेनोग्राफी का स्पेशल स्किल है तो यस कर दीजिए, अदरवाइज़ नो। क्या आपके पास पदों के लिए आवश्यक योग्यताओं के अनुसार समान योग्यताएं हैं? यस कर दीजिए यहाँ पर। और सेलेक्ट क्वालिफिकेशन, आपके पास क्वालिफिकेशन कितनी है, ज़्यादा आपको यहाँ पर अपनी क्वालिफिकेशन को सेलेक्ट करना है। और जैसे ही आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे आपको टेंथ और ट्वेल्थ की यहाँ पर डिटेल्स शो कर दी जाएंगी, बाकी की डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करनी है। क्वालिफिकेशन सेट करने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको पेज नंबर फोर ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपने अनुभव के लिए बोला जाएगा। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर डाल दीजिए, अदरवाइज़ आप यहाँ पर डिक्लेरेशन देकर प्रोसीड कर दीजिए। पेज नंबर फाइव में आपसे प्रीव्यू एंड कंफर्मेशन पूछा जाएगा। यहाँ पर आप अपना प्रीव्यू अच्छे से कर लीजिए कि सारी डिटेल्स ठीक है या नहीं। अगर आपको कोई इसमें से गलत दिखता है तो यहाँ पर आप एडिट डिटेल्स करके यहाँ से अपने डिटेल्स आप एडिट कर सकते हैं। तब आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन चेक कर देना है और कैप्चा एंटर करके प्रोसीड टू अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर प्रोसीड कर जाना है। अब आपके पास पेज नंबर सिक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपना फ़ोटोग्राफ, उसके बाद ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट, उसके बाद आपको अनेक्सर एक्स जो कि आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखना है अपने हाथों से, और उसके बाद आपको नो जॉब अगर है तो यहाँ पर अपलोड कर देना है। कैसे अपलोड करना है, पीडीएफ और जेपीजी फाइल में आप कर सकते हो। 500 के बी साइज़ ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए आपकी पीडीएफ का, ये आप बनाकर यहाँ पर अपलोड कर दीजिए। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको proceed to select post post पर क्लिक करना है। यहाँ से आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आप पेज नंबर सात पर मूव कर जाओगे। यहाँ पर आपको अपनी सभी डिटेल्स दिखाई जाएंगी और अप्लाई पोस्ट का आप यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप तकरीबन जो ग्रेजुएशन वाला है, ग्रेजुएशन में आप थर्टी वन पोस्ट के लिए यहाँ पर एलिजिबल दिखाया हुआ है। उसके लिए हर पोस्ट के सामने एक पीडीएफ फाइल यहाँ पर दी हुई है। हर पोस्ट के लिए आपको यहाँ पर पीडीएफ फाइल ओपन करनी है, उसके अंदर एसेंशियल क्वालिफिकेशन चेक करनी है। अगर वो आपकी क्वालिफिकेशन से मैच करनी है, मैच करती है तो आप इन दोनों बॉक्स पर चेक कर दीजिए, अदरवाइज़ आप सेलेक्ट पोस्ट मत करिए, ये कॉलम आप फिर खाली छोड़ दीजिए। जिन जिन के लिए आप यहाँ पर एलिजिबल हैं, एक एक करके यहाँ पर आप पीडीएफ फाइल ओपन करें और सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर मैंने सभी पोस्ट को चेक कर लिया है जिन जिन के लिए एलिजिबिलिटी शो हो रही थी। उसके बाद आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है कि क्या आप और अधिक पदों के लिए पात्र हैं। यदि हैं तो यहाँ पर आप यस करेंगे और यहाँ पर से आप अपनी पोस्ट सेलेक्ट करके ऐड टू लिस्ट कर लेंगे। और अगर आप इनके अलावा किसी और पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हैं तो इसको सिंपली नो कर देंगे और इन सभी को चेक कर लेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आप एट नंबर पेज पर पहुंच जाएंगे। आपके द्वारा जमा किया गया आवेदन पत्र अस्थायी रूप से पंजीकृत है। देन आपको यहाँ पर प्रिंट एक्नॉलेजमेंट, अपनी एक्नॉलेजमेंट प्रिंट करनी होगी। जैसे आप इस प्रिंट एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक करेंगे आपका फॉर्म प्रिंट हो जाएगा। उस फॉर्म के ऊपर आपको साइन करने हैं। साइन करने के बाद अपलोड साइंड एक्नॉलेजमेंट पर आप प्रोसीड करेंगे। जैसे ही आप एक्नॉलेजमेंट को प्रिंट करके साइन कर लेते हैं, अपलोड एंड साइंड एक्नॉलेजमेंट पर आप क्लिक करेंगे, फिर आप लास्ट पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपको जेपीजी या पीडीएफ फाइल पर मैक्सिमम साइज़ दो एमबी होना चाहिए, वो आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन देना है और सबमिट कर देना है।
सबमिट करने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा और यहाँ पर आप अपनी फाइनल एक्नॉलेजमेंट जो कि आपके द्वारा हस्ताक्षरित होगी उसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको डाउनलोड करके आप अपने मोबाइल में सेव कर लीजिएगा। और इस तरीके से आप CET Mains के लिए पूरा एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।